मैं हूं आपकी Host Mehnaz Javed और आप देख रहे हैं Sanjha Pakistan. Sanjha Pakistan नाम है एक सोच, एक विजन और एक जद्दोजहद का। नाज़रीन, Sanjha Pakistan के सीज़न वन की तरह सीज़न टू में भी आप जान पाएंगे मसीही औरत का अंदाज़ क़यादत। Sanjha Pakistan के इस मुख्तसर दौरानिए के प्रोग्राम में मैं कोशिश करूँगी अपनी मसीही औरत की मेहनत, काविश और उसकी जद्दोजहद के बारे में आपको बताने की। मेरी आज की मसीही ख़ातून लीडर एक एजुकेशनिस्ट हैं, शायरा हैं, लिखारी हैं और बहुत सारे प्रोग्राम्स की एंकर भी हैं और पीटीवी और रेडियो चैनल पर बहुत अरसा इन्होंने अपनी खिदमात सर अंजाम दी हैं। आइए आपको मिलवाती हूँ हमारी आज की मेहमान से। जी, हमारी आज की मेहमान हैं Firdos Kamran साहिबा। फ़िरदौस साहिबा, आपको Sanjha Pakistan के प्रोग्राम में खुश आमदीद।
Thank you very much.
Firdos साहिबा, जैसा कि मैंने अपने नाज़रीन को आपके बारे में बताया कि आप एक एजुकेशनिस्ट भी हैं, शायरा हैं और लिखारी भी हैं और एंकर भी हैं, तो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को अपने बारे में शुरू से, अपनी स्टार्ट से अगर आप बताएं कि किस तरीके से आपने तालीम हासिल की और फिर अपने प्रोफेशन के बारे में।
पहले तो मैं इस चैनल के थ्रू मैडम मेहनाज का बहुत ही ग्रेटफुल हूँ कि उन्होंने मुझे ये चांस दिया है, मुझे इनवाइट किया यहाँ पर बात करने के लिए। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं अपने बारे में यूँ दे सकती हूँ कि after completing my education I am post graduated. तो मेरा क्योंकि ट्रेंड शुरू से था लिखने के, लिखने लिखाने के बारे में, अदब से, लिटरेचर से बहुत ज़्यादा मुझे पहले ही, इवन जब मैं नाइन्थ टेंथ ग्रेड में थी तब से मेरा कुछ रुझान उस तरफ था। तो बहुत सारा मैं पढ़ना शुरू हो गई थी उसी ज़माने में राइटर्स को, तो आ, फिर और थोड़ी मोटिवेशन हुई। लेकिन after my marriage when I shifted to Lahore, तो यहाँ पर क्योंकि आर्ट बहुत कंपैरेटिवली पाकिस्तान के दूसरे सिटीज़ के बहुत फ्लरिश होता है एकदम से, तो उस ज़माने में सारी इंडस्ट्री भी लाहौर में होती थी, तो अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा थी।
अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा है हर चीज़।
तो शायरी की बात करें तो basically I am poet, I love my introduction as poet, क्योंकि शुरू मैंने स्टार्ट वहाँ से आर्ट में आके स्टार्ट पोइट्री से किया था। तो हम उस ज़माने के शायर थे जो मुनीर नियाज़ी के साथ शाम को उनके घर में बैठते थे, then पाक टी हाउस में पूरा एक जो सिनेरियो होता था ना लाहौर में जो मुशायरों का या शायरी का, तो हम छोटे छोटे मुशायरे पढ़ते थे। तो मैं I was all time great fan of Naeem Bukhari. तो नईम बुखारी उस ज़माने में सबसे फेम एंकर होते थे। तो हम जब कुछ पोइट्स बैठे होते थे ना तो मैं एंकर बन जाती थी। तो वो उनकी नकल कर करके ना मैं एंकर पर्सन बन गई। तो वो रेडियो पाकिस्तान पे उस ज़माने में एक गज़ल पढ़ने के सेवेंटी रुपीज़ मिलते थे। तो हम रेडियो पाकिस्तान जाते थे, वहाँ पे लाहौर में कुछ ही शायर होते थे तो रेडियो पाकिस्तान ख़ुद भी बुला लेता था। तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता टीवी पे भी जाने लगे। और टीवी पे एक्चुअली अलहमरा में बहुत सारे प्रोग्राम्स और प्रेस क्लब में जब हम करते थे तो मैं स्टेज की भी एंकर पर्सन थी, तो मुझे फिर वहाँ से टीवी पे स्टार्ट कर लिया। ए टी वी से I started with A T V actually Achievers के नाम से एक प्रोग्राम मैंने स्टार्ट किया, उसमें जितने लोग थे लाइक सर सर चौधरी, अचीवर्स जो भी थे ना, उनके साथ हम शोज़ करते थे। Then I was hired by Punjab TV जब उन्होंने स्टार्ट किया तो पंजाब टीवी और ए टी स्टार एशिया इकट्ठे दो चैनल्स थे, उनके ऊपर हम आ, मेरा टॉक शो चलता था फोर्टी फाइव मिनट्स का। इसके साथ साथ आ, मैं सोशल एक्टिविस्ट थी, क्योंकि तो बहुत सारी पहले मैंने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी फ्रेंड्स के नाम से, वॉलंटियर्स के नाम से। उसमें हम बहुत सारे सोशल इश्यूज़ लेके यूथ को मैं ट्रेन करना चाहती थी कि मेन स्ट्रीम में I always dreamt, मेरा ख्वाब ही यही था कि हमारी जो यूथ है ना वो किस तरह से मेन स्ट्रीम में जा सकती है, नॉट कि हम छोटी छोटी चीज़ों को बैठ के घर में करते रहे, नहीं, उसको सामने लाया जाए किसी तरह से, उनके टैलेंट को, फिर उनको एक गाइडलाइन दी जाए, उनको एक प्लेटफॉर्म दिया जाए, उसमें हेल्प आउट करना। तो I tried my level best कि उनको किस तरह से ट्रेन किया जा सकता है और मेन स्ट्रीम में लाया जा सकता है। अभी जो है ना, मैं बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भी प्रोजेक्ट्स करती हूँ, और उसके अलावा क्योंकि ये जो सोशल एक्टिविस्ट होने का कीड़ा काटा हुआ ना, ये कभी ख़त्म नहीं होता। तो उसके अलावा बाकी जो अभी है ना, पिछले दस साल से मैं पीटीवी पर और रेडियो पाकिस्तान पर, जो कि हमारे स्टेट चैनल्स हैं, वहाँ पर क्रिसमस और ईस्टर के प्रोग्राम्स करती हूँ और बिशप साहब के सारे मैसेजेस रिकॉर्ड करके ऑन एयर करते हैं। और उसके अलावा कंपैरेटिवली जो मैंने देखा, मैं पीटीवी पर क्यों हूँ, स्टेट चैनल पर बहुत सारे लोग मुझे क्वेश्चन करते हैं कि बाकी चैनल्स पर आप क्यों नहीं प्ले करती, script writer, I am a script writer ना। तो उसका रीज़न सबसे बड़ा ये था, एक तो अपना वो टाइम सही से यूटिलाइज़ करना जो स्टेट ने हमें क्रिश्चियंस को क्रिसमस और ईस्टर पे एलोकेट कर रखा है, और उसको किस तरह से सही यूटिलाइज़ करना है। एंड सेकंड वाज कि कंपैरेटिवली मैं देख रही थी कि सोसाइटी को media is the fastest way to throw your message to the society no. तो हमारा, मेरे ख्याल से हम वो मैसेज कन्वे सोसाइटी में नहीं कर पा रहे थे जो कि क्रिश्चियन कम्युनिटी का जितना कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान में है। तो मैं फिर बहुत मैंने ट्राई किया है, मे बी कुछ सक्सेस तो मिली होगी।
जी बिल्कुल। फ़िरदौस साहिबा, जैसे कि आप बता रही हैं कि आपने अपना जो स्टार्ट किया एजुकेशन के बाद एज ए पोइट, तो उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आप एंकर पर्सन की तरफ आईं कि एंकरिंग आपने की और टीवी पर, रेडियो पर भी आपने ये सारा किया। यूथ के हवाले से आप बात कर रही थी कि आपका पैशन रहा है ना यूथ को हमेशा जो है वो एनकरेज करती हैं आप और आप चाहते हैं कि सोसाइटी में यूथ, क्योंकि मेरा ख्याल है कि जिस तरीके से यूथ बेहतर तरीके से काम कर सकती है दूसरा कोई नहीं। तो आप क्या सोचते हैं कि उस वक्त में जब आपने ये स्टार्ट किया और आज की यूथ को अगर हम देखते हैं तो क्या डिफरेंस आपको नज़र आता है? क्या आज भी यूथ उसी तरीके से एक्टिव है जैसे पहले थी या कहीं ना कहीं पर कोई जो है वो डेफिशिएंसी रह गई है?
आज भी मैं क्रिश्चियन कम्युनिटी की जितनी जगह पे मैं जा सकती हूँ, मैं जाती हूँ और यूथ के साथ प्रोग्राम्स कुछ ना कुछ कोई मीटिंग्स वगैरह करती। तो मैंने जो नोटिस किया है ना, वो आज की हमारी यूथ बहुत ज़्यादा उस ज़माने से वो मेंटल अप्रोच उनकी बहुत ज़्यादा आगे जा चुकी है, ठीक है। वो बहुत सारे मीडियम्स यूज़ करते हैं और टेक्नोलॉजी का दौर है क्योंकि, तो वो जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है ना उसको यूज़ करना उनको आ गया। फिर भी कहीं ना कहीं हम जो बड़े लोग हैं, एज में बड़े मेरा मतलब है, हम जो एक्सपीरियंस्ड कहना चाहिए ना, that's the accurate word. तो हम लोगों को चाहिए कि यूथ को, तब भी मेरा पैशन यही था कि उनको एक गाइडलाइन प्रॉपर, हमारी यूथ का जो सबसे बड़ा फ्लॉ रहा है ना, जो हमारी कम्युनिटी का ड्रॉबैक रहा है, वो यही है कि यूथ को हम सही जगह उस जगह पर लाकर यूटिलाइज नहीं कर सके जहाँ पर उनको होना चाहिए था। तो to provide them a guideline and then a platform, ये उस ज़माने में भी ज़रूरी था, ये आज भी ज़रूरी है।
बिल्कुल ऐसा ही है। अगर हम यूथ की बात करते हैं तो आज की जो यूथ है वो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी है पहले की बनिस्बत, और उसके पास मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, हर चीज़ का नॉलेज है उनके पास। अगर हम उनको एनकरेज करते हैं, उनको हम स्पेस देते हैं, उनको सही से गाइड करते हैं तो वो बेहतर तरीके से अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और अपना किरदार अच्छे तरीके से निभा सकते हैं। फ़िरदौस साहिबा, मैं आपके बारे में जब पढ़ रही थी तो आप एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। तो जब आपने, क्योंकि जो एक शायर होता है या शायरा होती है वो एक बहुत हसास इंसान होता है, तो किस तरीके से आप फिर सोसाइटी की तरफ आए, सोशल एक्टिविस्ट कैसे बनी, कुछ इसके बारे में भी थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताएं।
जी श्योर। आपने जैसे कहा ना, बात स्टार्ट की कि जो शायर होते हैं वो सेंसिटिव, बहुत ओवर सेंसिटिव आप कहले होते हैं ना, तो मैं भी थी डेफिनेटली।
बिल्कुल जी।
लेकिन मुझे क्या था कि it was not just about the romance, जैसे कि शायरी is meant for, शायरी का मतलब यही होता है, but it was not just for to express my feelings about romance, no.
हम्म जी।
मुझे हमेशा से, मैं अगर आप मेरी पोइट्री उस ज़माने की भी देखें और अब तक भी देखें, तो मैं सोशल इश्यूज़ पे पोइट्री करती थी।
जी।
मेरा शुरू से एक ट्रेंड ही यही था, सोशल इश्यूज़ को लेके उन पे पोइट्री करती थी और आज भी मैं वही करती हूँ और हर तरह की करती हूँ, लेकिन ये मेरा मेन टॉपिक ये होता था।
ओके। हम्म
तो फिर मैं क्या करती थी कि उन सोशल इश्यूज़ को मैं एड्रेस करने की भी कोशिश करती थी जिनके बारे में मैं सोच रही थी या उनके बारे में लिख रही थी, तो उनके साथ अभी देखिए ना हमारे फिर राइटर्स का, जैसे मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया।
कि हमारे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या आप लोग जैसे पॉलिटिशियंस हैं, जैसे भाई हैं, तो उनको क्या करना चाहिए।
जी।
एक तो मेरी रिक्वेस्ट हमेशा ये रहती है कि आप लोग सीरियसली आर्ट अकेडमीज छोटी छोटी अपने अपने बैनर्स के नीचे स्टार्ट करें।
हम्म।
It will create a great difference in the society और स्पेशल हमारी कम्युनिटी के अंदर, ठीक है।
जी।
सेकेंडली, राइटर जो होता है ना, वो उसके हाथ में कलम देना और उसको प्रूव करना, बहुत सारी चीज़ों को उसे करना होता है। अगर आप उसको भी, हमारे राइटर्स, कितने राइटर्स हैं जिनको प्रमोट किया जाता है?
हम्म बिल्कुल।
नहीं ना। मुझे ऐसे ऐसे राइटर्स का पता है, लाहौर में ऐसे ऐसे राइटर्स हैं हमारे पास मौजूद हैं जो अपनी बुक्स पब्लिश कराने के लिए उनके पास फंडिंग नहीं होती, ठीक है।
ऐसा ही है।
तो बहुत सारा टैलेंट्स हमारे पास है यूथ का भी, उनको एक तो राइटिंग में राइटर्स को, सेकंड एंकरिंग में, और थर्ड जो मैंने आपसे कहा कि आ, लोगों को मीडिया की तरफ लेके आना, इस चीज़ पे मेरा ख्याल है हमें फोकस करना पड़ेगा और ये सोसाइटी में एक बहुत बड़ा चेंज लेके आ सकता है।
हम्म। बिल्कुल। जी।
तो उसके साथ सोशल एक्टिविस्ट मैं हूँ, वो इसीलिए हूँ कि सोशल जो चीज़ें थी ना, ये सारी चीज़ें जितने इश्यूज थे सोशल इश्यूज, वो मुझे तंग करते थे कहीं, तो मैं अपनी शायरी में भी उनको ही लेके आती थी।
जी बिल्कुल। नाज़रीन, आप फ़िरदौस साहिबा की बातें सुन भी रहे हैं, यकीनन आपको बहुत अच्छा भी लग रहा होगा। फ़िरदौस साहिबा, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हमारा ये जो प्रोग्राम है Sanjha Pakistan, इसमें हम एक मसीही औरत का अंदाज़े क़यादत जो है वो अपने लोगों के सामने लेकर आते हैं। तो जैसा कि हम पाकिस्तान में रहते हुए, मेरा सवाल आपसे ये है कि एक मसीही औरत होते हुए जब आपने एंकरिंग स्टार्ट की या किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप गई, तो यकीनन बहुत सारे चैलेंजेस आपने फ़ेस किए होंगे। तो किस तरीके से अगर वो आपने फ़ेस किए हैं तो उनको किस तरीके से आपने उनका सामना किया और आगे बढ़ती रही?
आ, हम जो मैंने आज तक फील किया ना, मैं एक सेंटेंस हमेशा बोलती हूँ कि हम लोग बीइंग अ फीमेल, हम माइनॉरिटी के अंदर एक और माइनॉरिटी हैं, ठीक है, हमें डबल जो है ना चैलेंजेस वो फेस करने पड़ते हैं। लेकिन अगर आपके पास टैलेंट है ना, मैंने देखा आप पीटीवी पे अगर आप देखें, मुझे फ़र्क ही नहीं पड़ता कि वहाँ पर आ, आ, कितने लोग मेजॉरिटी से हैं और मैं माइनॉरिटी से हूँ। अगर आपके पास टैलेंट है, वही बात अगर आपकी ग्रिप है आपके सब्जेक्ट के ऊपर, आपके पास टैलेंट है, तो ये चीज़ें कहाँ से आएंगी? ये वो उससे रिलेटेड पॉइंट मैं डिस्कस कर रही हूँ जो इससे पहले मैंने बोला कि अपने लोगों को एक जगह पे एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करें और उनको ट्रेन करके मेन स्ट्रीम में लेके आएँ। तो अगर उनके पास वो टैलेंट होगा, अगर कॉन्फिडेंस होगा, उनको साथ साथ हम लेके चलेंगे तो यकीनन ये चीज़ें सामने आएंगी। और बहुत सारा पाकिस्तान में रहते हुए ऑब्वियसली हम मेजॉरिटी मिनॉरिटी मिल के रहते हैं, हम बहुत लोग मिल के रहते हैं, बहुत सारी मिसालें ऐसी हैं हमारे पास। तो हमें भी एक्चुअली अपना रोल प्ले करने के लिए एक पॉजिटिविटी की तरफ जाना चाहिए और उनको ये अगर चीज़ें हम प्रोवाइड कर देंगे तो डेफिनेटली नो डाउट हम ये कर सकेंगे, हम ये अचीव कर सकते हैं।
जी बिल्कुल नाज़रीन, मैं अक्सर अपने प्रोग्राम में यही बात करती हूँ, अपनी स्पेशली जो हमारी यंग बच्चियाँ बच्चे हैं उनके लिए ये बात करती हूँ कि जब हम आगे बढ़ना चाहते हैं, जब हमने सोच लिया है या कोई हमारा पैशन है, तो कोई भी चीज़ आपको नहीं रोक सकती। क्योंकि बहुत दफ़ा हमारे पास लेम एक्सक्यूज़ेस होते हैं उस काम को ना करने के लिए कि हम तरह तरह के बहाने ढूंढते हैं, वर्क प्लेसेस पे होते हैं या इंस्टीट्यूट्स में होते हैं तो हम घर पे आकर बहाने बनाते हैं, बहुत सारी जो है लेम एक्सक्यूज़ेस अपने पेरेंट्स को बताते हैं कि वहाँ पर हमारे साथ क्या होता है। लेकिन अगर आपके अंदर एबिलिटीज़ हैं, अगर आपके अंदर खूबियाँ हैं, उस काम करने की आपके अंदर आपके वो पैशन मौजूद है, तो कोई भी ताकत या कोई भी किसी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन या कोई भी और चीज़ आपको नहीं रोक सकती। जब आपने आगे बढ़ना है तो यकीनन खुदा भी आपका मददगार होता है। तो हम अपनी बातों को आगे बढ़ाते हैं और जैसे फिरदौस साहिबा आपने मुझे बताया कि आपने कैसे अपनी एजुकेशन ली और लाहौर में आके भी आपने, तो एक तो अपने फैमिली सपोर्ट का, यकीनन फैमिली सपोर्ट बहुत अच्छी रही होगी जो आपने इतना कुछ जो है अचीव किया है। तो जब आप एक मसीही औरत होते हुए आप फैमिली से बाहर निकले हैं, सोसाइटी में आ, आई हैं तो आई थी, तो जो सोसाइटी का रिस्पॉन्स था वो कैसा था? क्योंकि बहुत दफ़ा होता है कि जब हम एक औरत होते हुए घर से बाहर निकलते हैं, फैमिली अगर सपोर्ट कर भी रही रही हो तो हम माशरा जो होता है उसकी तरफ से काफ़ी ज़्यादा जो हमें मुखालफत कह लें कि पेश सामना करना पड़ता है। तो क्या कभी ऐसा भी था कि माशरे की तरफ से, सोसाइटी की तरफ से आपको इस तरह के प्रॉब्लम्स फेस करने पड़े?
अच्छा, फैमिली की सपोर्ट का जहाँ तक ताल्लुक़ है ना, तो मे बी आप आप तो जानती हैं, कुछ और लोग भी थोड़े बहुत जानते होंगे कि मेरा ताल्लुक़ एक ऐसी फैमिली से है, I am Bishop John Joseph niece, no, Bishop John Joseph Faisalabad वाले, तो हमारा तो ताल्लुक़ ही कुर्बानियाँ देने वाले कबीले से है। और आपने अभी पूछा था ना कि सोशल एक्टिविस्ट कैसे हूँ मैं, तो ये घर से ही, बचपन से ही ना ये हमारे अंदर इंस्टॉल हो गई।
एक्चुअली मैं इसीलिए पूछना चाह रही थी ताकि आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि वो कौन सी ऐसी इंस्पिरेशन थी जिसकी वजह से आप जो थी वो सोशल एक्टिविस्ट बनी।
जी, तो मेरे डैडी जो थे ना वो बिशप जॉन जोसेफ के सबसे छोटे भाई थे। तो मैंने हर मैंने घर में ही उनको ऐसे देखा, हमारी फैमिली में ये सब कुछ चलता था। बिशप जॉन जोसेफ एक एग्जाम्पल है मेरी सोसाइटी की ना, तो उनको बचपन से देख देख के ना, तो मेरे लिए सबसे बड़ी मोटिवेशन वही थे, मेरा रोल मॉडल वही थे। तो घर से ही, और फिर वो पता नहीं, शायद बहुत कम लोगों को पता है, सोशल एक्टिविस्ट तो वो थे, सारी दुनिया को पता है, लेकिन वो राइटर भी थे, वो पोइट भी थे, ठीक है। और बड़े बड़े उन्होंने सेमिनार्स, कॉन्फ्रेंस क्वेटा से लेके पेशावर तक सबको जमा करके मुल्तान पास्टरल इंस्टीट्यूट में कई बार उन्होंने मुशायरे और कॉन्फ्रेंसेस, सेमिनार्स किए सारे पाकिस्तान के बड़े राइटर्स और पोइट्स के साथ भी। तो he was a literary person too. तो ये दोनों चीज़ें ना मेरे अंदर उनसे ट्रांसफ़र हो गई। सोशल एक्टिविस्ट भी मैं उनकी वजह से बन गई और ये जो राइटर और पोइट वगैरह है ना, ये मैं उनसे बन गई। आपके सवाल का सेकंड हिस्सा बहुत खूबसूरत था कि मुझे क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े। तो फैमिली से तो मुझे सपोर्ट मिली, ठीक है।
लेकिन आ, बहुत सारे, एक नहीं, बहुत सारे चैलेंजेस, क्योंकि हमारा culture, we follow the same culture, हमारा पाकिस्तानी कल्चर ऐसा है कि कल्चरल बैरियर्स बहुत आते हैं एक ख़ातून को बाहर निकल के। और फिर मैं हमेशा एक छोटा सा जुमला बोलती हूँ, मैं कहती हूँ कि हमारा इस तरह का सिनेरियो बन चुका है ना, हमारा माइंडसेट इस तरह का बन चुका है कि एक ख़ातून को अगर बाहर निकल के कुछ करना है, अपने आप को प्रूव करना है ना, तो उसको कहीं आदमियों से कहीं ज़्यादा, हज़ार गुना ज़्यादा उसको चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे। हमारी सोसाइटी एक्सेप्ट ही नहीं करती, हमारी सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती। लेकिन बात फिर वहीं पे आके रुक जाएगी। अगर आपको देखें ना, हमारी किताबें हैं, हमने टीवी रेडियो पे काम किया, मुझे बहुत सारे अवार्ड्स मिले, इवन गवर्नमेंट के बहुत सारे, लास्ट टू लास्ट ईयर अभी मुझे बेस्ट जर्नलिस्ट का, it was not best Christian journalist, नहीं, प्रेस क्लब में फिरदौस आशिक अवान के हाथों से मुझे बेस्ट जर्नलिस्ट का अवार्ड मिला। कई और इस तरह के अवार्ड्स, पीपल्स पार्टी के कई प्रोग्राम्स की एंकर होती थी मैं, उनके कल्चरल विंग के कई प्रोग्राम्स को मैंने एंकर किया प्रेस क्लब में। तो अगर आपके पास, सबसे बड़ी बात ये जहन में रख लें, स्पेशली मैं यूथ को एड्रेस करना चाहूँगी, अगर आपके पास एबिलिटीज़ है, इफ़ यू आर कैपेबल, अगर आपके ग्रिप है आपके सब्जेक्ट के ऊपर और आपके टैलेंट के ऊपर, दुनिया की कोई चीज़ आपको रोक नहीं सकती कहीं पर भी पहुंचने से, सक्सेसफुल होने से। तो बस यही एक।
जी बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत फिरदौस साहिबा, आपने आखिर में जो है वो पैगाम दिया है हमारे नाज़रीन को, स्पेशली यंग जनरेशन को। आपका, क्योंकि आपको पता है कि हमारे प्रोग्राम का दौरानिया बहुत ही मुख्तसर है, आपके आने के लिए हम आपके थैंकफुल हैं और आपने अपने कीमती वक्त में से हमें अपना टाइम दिया है। और क्योंकि हमारा प्रोग्राम जो है वो बहुत ही मुख्तसर है, तो इसलिए, क्योंकि बहुत सारी बातें ऐसी हैं। और नाज़रीन, अगर हम बिशप जॉन जोसेफ की बात करते हैं और वो वाकई ही हकीकतन यूथ के लिए एक ग्रेट इंस्पिरेशन थे। और अगर अभी भी हम अगर उनको माइंड में रख के अगर हम कुछ सोचते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल है उनसे बड़ी इंस्पिरेशन और कोई नहीं हो सकती। और अगर उनके बारे में हम बात करना शुरू करेंगे तो मेरा ख्याल है कि पूरा दिन हमें लग जाएगा और ये बातें ख़त्म नहीं होंगी। तो यकीनन आज का प्रोग्राम बहुत ही पसंद आएगा आपको। फिरदौस साहिबा की बातें बहुत अच्छी थीं और किस तरीके से एक मसीही खातून होते हुए वो आगे बढ़ती रहीं, सारे चैलेंजेस को फेस किया। और आप लोग भी हिम्मत मत हारें, जब आप कुछ करना चाहेंगे तो यकीनन आप सब कुछ हासिल कर सकेंगे और खुदावंद भी आपके साथ होगा। यकीनन प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा और प्रोग्राम को इस तरीके से लाइक करते रहें, अपना फीडबैक देते रहें और देखते रहें Sanjha Pakistan.